प्रभात। आज का हमारा पाठ है उपसर्ग। आओ बच्चों, आज हम उपसर्ग के बारे में विस्तार से पढ़ते हैं। बच्चों, हम कुछ शब्दों को ध्यान से देखते हैं। मान, अपमान, हार, उपहार, जन, निर्जन, फल, सफल, रस, नीरस। आपने देखा कि वर्ग का के शब्द मूल शब्द हैं। वर्ग खा के शब्दों में कुछ शब्दांश जोड़कर शब्द बनाए गए हैं। ये शब्दांश मूल शब्दों के पहले जोड़े गए हैं। इनके जोड़ने से शब्दों के अर्थ में परिवर्तन आ गया है, लेकिन इन शब्दांशों को स्वतंत्र रूप से या वाक्यों में प्रयोग नहीं किया जा सकता। तो बच्चों, जो शब्दांश किसी मूल शब्द के आरंभ में जोड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन लाते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। हिंदी में पांच प्रकार के उपसर्गों का प्रयोग किया जाता है। एक, संस्कृत के उपसर्ग, दो, हिंदी के उपसर्ग, तीन, अरबी फारसी के उपसर्ग, चार, उपसर्ग की तरह प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के अव्यय, पांच, अंग्रेजी के उपसर्ग। आओ इन्हें विस्तार से समझते हैं। संस्कृत के उपसर्ग। आओ बच्चों, संस्कृत के कुछ उपसर्गों को देखते हैं। उपसर्ग आ का अर्थ नहीं, अभाव होगा। इसका शब्द रूप अचर, अमर, अजर होगा। इसी प्रकार उपसर्ग अन का अर्थ नहीं, अभाव होगा और इसका शब्द रूप अनादर, अनर्थ, अनावश्यक होगा। उपसर्ग अति का अर्थ अधिक होगा और इसका शब्द रूप अत्यधिक, अत्याचार, अत्यंत होगा। इसी प्रकार उपसर्ग अधि का अर्थ ऊपर, श्रेष्ठ होगा और इसका शब्द रूप अधिकृत, अधिनायक, अधिपति होगा। उपसर्ग आ का अर्थ तक, रहित होगा और इसका शब्द रूप आवरण, आचरण, आमरण होगा। इसी प्रकार उपसर्ग उप का अर्थ पास, समान होगा तथा इसका शब्द रूप उपचार, उपग्रह, उपसचिव होगा। इसी प्रकार उपसर्ग नी का अर्थ नीचे, निषेध होगा और इसका शब्द रूप निवास, निदान, निबंध होगा। इसी प्रकार उपसर्ग परा का अर्थ विपरीत, अनादर होगा और इसका शब्द रूप पराजय, पराधीन, पराकाष्ठा होगा। इसी प्रकार उपसर्ग प्रा का अर्थ अधिक, आगे होगा और इसका शब्द रूप प्रचार, प्रयोग, प्रगति होगा। इसी प्रकार उपसर्ग वी का अर्थ भिन्न, विशेष होगा और इसका शब्द रूप विजय, विनाश, विवाद होगा।
हिंदी के उपसर्ग। आओ बच्चों, अब कुछ हिंदी के उपसर्गों को देखते हैं। उपसर्ग अध का अर्थ आधा होगा और इसका शब्द रूप अधमरा, अधखिला, अधपका होगा। उपसर्ग चौ का अर्थ चार होगा और इसका शब्द रूप चौराहा, चौमासा, चौपाया होगा। इसी प्रकार उपसर्ग उन का अर्थ कम होगा तथा इसका शब्द रूप उन्नीस, उनतीस, उनतालीस होएगा। इसी प्रकार उपसर्ग बिन का अर्थ बिना होगा और इसका शब्द रूप बिन कहे, बिन मांगे होगा। इसी प्रकार उपसर्ग भर का अर्थ पूरा होगा और इसका शब्द रूप भरपेट, भरमार, भरपूर होगा। उर्दू और फारसी के उपसर्ग। आओ बच्चों, अब कुछ उर्दू और फारसी के उपसर्गों को पढ़ते हैं। उपसर्ग बे का अर्थ बिना होगा और इसका शब्द रूप बेकसूर, बेरहम, बेईमान होगा। इसी प्रकार उपसर्ग खुश का अर्थ प्रसन्न होगा और इसका शब्द रूप खुशखबरी, खुशहाल, खुशनसीब होगा। इसी प्रकार उपसर्ग ला का अर्थ बिना होगा और उसका शब्द रूप लावारिस, ला इलाज, लाजवाब होगा। इसी प्रकार उपसर्ग हम का अर्थ समान होगा और इसका शब्द रूप हमदर्द, हम शक्ल, हम सफर होगा। इसी प्रकार उपसर्ग बद का अर्थ बुरा होगा और इसका शब्द रूप बदनाम, बदचलन, बदकिस्मत होगा। इसी प्रकार उपसर्ग कम का अर्थ थोड़ा होगा और इसका शब्द रूप कमजोर, कम अक्ल, कम उम्र होगा। उपसर्ग की तरह प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के अव्यय। आओ बच्चों, अब हम हिंदी में उपसर्ग की तरह प्रयोग किए जाने वाले संस्कृत के अव्यय शब्दों के विषय में पढ़ते हैं। उपसर्ग अंतर का अर्थ भीतरी होगा और इसका शब्द रूप अंतर्देशीय, अंतर्जातीय होगा। इसी प्रकार उपसर्ग अधः का अर्थ नीचे होगा और इसका शब्द रूप अधोलिखित, अधोपतन, अधोगति होगा। इसी प्रकार उपसर्ग चिर का अर्थ बहुत या देर होगा और इसका शब्द रूप चिरकाल, चिरंजीवी, चिरायु होगा। इसी प्रकार उपसर्ग पुरा का अर्थ पहला या पुराना होगा और इसका शब्द रूप पुरातत्व, पुरातन, पुरावस्तु होगा। इसी प्रकार उपसर्ग सह का अर्थ साथ होगा और इसका शब्द रूप सहपाठी, सहयोगी, सहकर्मी होगा।
इसी प्रकार उपसर्ग पुनः का अर्थ फिर होगा और इसका शब्द रूप पुनर्जन्म, पुनर्निर्माण, पुनर्विचार होगा। अंग्रेज़ी के उपसर्ग। आओ बच्चों, अब हम कुछ अंग्रेज़ी के उपसर्गों के विषय में पढ़ते हैं। उपसर्ग हेड का अर्थ प्रमुख होगा और इसका शब्द रूप head master, head clerk, head cashier होगा। इसी प्रकार उपसर्ग हाफ़ का अर्थ आधा होगा और इसका शब्द रूप half pant, half plate, half ticket होगा। इसी प्रकार उपसर्ग फुल का अर्थ पूरा होगा और उसका शब्द रूप फुल प्रूफ, फुल स्वेटर होगा। इसी प्रकार उपसर्ग डबल का अर्थ दुगना होगा और इसका शब्द रूप डबल रोटी, डबल खुराक होगा। एक ही शब्द में दो उपसर्गों का प्रयोग। आओ बच्चों, कुछ ऐसे शब्दों को देखते हैं जहाँ एक ही शब्द में दो उपसर्गों का प्रयोग किया गया हो। उपसर्ग आ जोड़ सु का अर्थ होता है रक्षित और इसका शब्द रूप असुरक्षित होगा। इसी प्रकार उपसर्ग आ जोड़ नि का अर्थ यंत्रित होता है और इसका शब्द रूप अनियंत्रित होगा। इसी प्रकार उपसर्ग निर्जोड़ आ का अर्थ करण होता है और इसका शब्द रूप निराकरण होगा। धन्यवाद।